हेलो दोस्तों, कैसे हो आप दोस्तों? आज आपको बताना है pf संबंधी एक और नया अपडेट आ गया है, नया प्रेस रिलीज कर दिया है श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के द्वारा। इसके अंदर बताया गया कि कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पचानवे में संशोधन किया गया है, जिससे छः महीने से कम सेवा वाले सदस्यों को निकासी का लाभ प्रदान किया जा सके। संशोधन के प्रत्येक वर्ष में कर्मचारी पेंशन योजना के सात लाख से अधिक सदस्यों को लाभ मिल पाएगा। तो दोस्तों, ये आपको पता लग गया होगा कि छः महीने से अगर कम कोई सर्विस करता था तो पहले उनको पे का पैसा जो पेंशन का होता है वह नहीं मिलता था, लेकिन अब इसमें बदलाव कर दिया गया है। टेबल डी का निर्माण कर दिया गया है, टेबल डी के अंदर संशोधन कर दिया गया है। अब उसमें मंथ के अकॉर्डिंग भी पैसा आपको दिया जाएगा और सात लाख से अधिक जो कर्मचारी है उनको अब लाभ मिल पाएगा। इसके अंदर ये भी बताया गया है, समझाया गया है कि दो वर्ष की अगर आप सर्विस कंप्लीट करते हो तो उसका एक अनुमान दिया गया है कि दो वर्ष और पाँच महीने की अंशदायी अगर सेवा करते हो और पंद्रह हज़ार की उसकी प्रति माह सैलरी मिलती है, तो पहले के उसको काउंट किया जाता था उनतीस हज़ार कुछ कुछ रुपये में, ठीक है ना। लेकिन अब आपको छत्तीस हज़ार पर वो काउंट होगा। अगर उसको टोटल मारोगे आप टू पॉइंट फोर जीरो से तो आपका यही काउंट होगा उनतीस मंथ की सैलरी के अनुसार। तो दोस्तों, टेबल डी के अंदर क्या बदलाव किया गया है ये सब कुछ आपको डिटेल से बताएंगे। और जो ये प्रेस रिलीज हुई है श्रम रोजगार मंत्रालय की, इसको भी आपको डिटेल से समझा देते हैं ये क्या नया अपडेट है। तो दोस्तों, आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हो ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम pf संबंधित वीडियो डालते हैं जो आपकी पूरी हेल्प करती है। चलिए वीडियो में पूरा प्रोसेस बताते हैं। तो श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के द्वारा जो भी प्रेस रिलीज हुई है, जिसके अंदर कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पचानवे में संशोधन किया गया है, जिससे छः महीने से कम सेवा वाले सदस्यों को निकासी का लाभ प्रदान किया जा सके। संशोधन से प्रत्येक वर्ष कर्मचारी पेंशन योजना के सात लाख से अधिक सदस्यों को अब लाभ मिलेगा। आपको शायद पता होगा कि दोस्तों, जो आपकी पेंशन का पैसा होता था वो सिक्स मंथ से अगर कम सर्विस अगर आप करते थे, लेस देन सिक्स मंथ, तो आपको pf का पेंशन का जो पैसा होता था वो आप नहीं निकाल पाते थे। लेकिन अब इसमें संशोधन करते हुए आपको यहाँ पर ये चीज़ देखने को मिलती है कि अब प्रत्येक वर्ष, आप यहाँ देख सकते हो ये ब्रैकेट में लिखा हुआ है, संशोधन से प्रत्येक वर्ष से प्रत्येक वर्ष कर्मचारी को पेंशन का लाभ जो एक अनुमान लगाया गया है कि सात लाख से अधिक सदस्यों को लाभ मिलेगा। मतलब अब जो भी सिक्स मंथ से कम की सर्विस करता है तो वह अपना जो पेंशन का पैसा निकालेंगे, उसको कम से कम एक प्रत्येक वर्ष का एक अनुमान लगाया है श्रम एवं रोजगार मंत्रालय ने कि सात लाख से अधिक सदस्यों को अब लाभ मिल पाएगा। तो यहाँ पर ये इसका अनुमान लगाया गया है और ये मैं आपको समझा भी रहा हूँ, ठीक है। तो सिक्स मंथ से कम की सर्विस से लाभ मिलेगा। अब इसमें जो नया नोटिफिकेशन है या श्रम जो प्रेस रिलीज कर रही है ना, इसको पूरा डिटेल से आपको समझा देता हूँ। यहाँ पर यहाँ दिया गया है, सरकार ने निकासी लाभ के उचित भुगतान को सुनिश्चित करने के लिए तालिका डी में भी संशोधन किया है। अब ये तालिका डी कौन सी है ये मैं आपको समझा भी चुका हूँ और बता भी चुका हूँ। इस संशोधन से तेईस लाख से अधिक सदस्यों को लाभ प्राप्त होगा, ठीक है ना। तो टेबल डी आपको पता ही होगा, क्योंकि वन मंथ के अकॉर्डिंग अब लगाया गया है, तो वन मंथ के अकॉर्डिंग आपको भी जो पेंशन का पैसा होता है वो भी मिल पाएगा। क्योंकि पहले क्या होता था ये आपको पता होगा कि सिक्स मंथ से कम अगर सर्विस आपकी होती थी तो वह आपके साल में काउंट नहीं होती थी, लेकिन अगर छः महीने से अगर आप ज़्यादा कर देते थे सात महीने, तो वो साल के अंदर काउंट होती थी, तब जाके आप अपना pf का पेंशन का पैसा निकाल पाते थे। और यहाँ पर अब मैं आपको दिखा देता हूँ, क्या बोला गया है भारत सरकार के, यहाँ पर आप देख सकते हो, इसको मैं गाइडलाइन को पढ़ रहा हूँ और समझा रहा हूँ आपको डिटेल से, क्योंकि ये पूरा जब आप समझोगे तभी आपको समझ में आएगा और इस चीज़ को आपको देख लेना है। ये पोस्टेड जो हुआ है 28 जून 2024 का है, ठीक है। दिल्ली के अंदर जो प्रेस रिलीज करी गई थी उसके अंदर बताया गया है भारत सरकार ने कर्मचारी पेंशन योजना ई पी एस उन्नीस सौ पचानवे में संशोधन किया है, जिससे यह सुनिश्चित किया जा सके कि छः महीने से अंश कम अंशदायी सेवा वाले कर्मचारी पेंशन योजना के सदस्यों को भी निकासी लाभ मिल सके। इस संशोधन से प्रत्येक वर्ष कर्मचारी पेंशन योजना के सात लाख से अधिक ऐसे सदस्यों को लाभ प्राप्त होगा जो छः महीने से कम अंशदायी सेवा के बाद योजना छोड़ देते हैं। मतलब कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो छः महीने से अपनी सर्विस को पहले ही छोड़ देते हैं, तो अब सभी को लाभ मिल पाएगा, पेंशन का पैसा वो अपना निकाल पाएंगे। सात लाख से अधिक जो इन्होंने अनुमान लगाया है श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के द्वारा, तो ये एक अनुमान के अनुसार उन्होंने बता दिया। इसके अलावा दिया गया है, इसको आप पढ़ सकते हो, ये मैं आपको पढ़ के भी सुना देता हूँ। यह बोला गया है अब आपको कैसा पैसा मिलेगा। इसके अलावा केंद्र सरकार ने तालिका डी को संशोधित किया गया है। डी के बारे में मैंने डिटेल से मेरे वीडियो में बताया था, इससे पहले के जो भी वीडियो आप देख लेना, टेबल डी क्या है, टेबल डी के अनुसार अब आपको पैसा मिल पाएगा। संशोधित किया गया है और सुनिश्चित किया गया है कि सदस्यों को आनुपातिक निकासी लाभ देने के लिए सेवा के प्रत्येक पूरे महीने को ध्यान में रखा जाए। निकासी लाभ की राशि अब सदस्य द्वारा दी गई सेवा के पूरे महीनों की संख्या और उस वेतन पर निर्भर करेगी जिस पर कर्मचारी पेंशन योजना का अंशदान प्राप्त हुआ था। उपयुक्त उपाय ने सदस्यों को निकासी लाभ के भुगतान को युक्ति संगत बनाया है। अनुमान है कि प्रत्येक वर्ष दो हज़ार, सॉरी, यहाँ पर तेईस लाख से अधिक सदस्य तालिका डी के इस संशोधन से लाभान्वित होंगे। मतलब जो टेबल डी में संशोधन किया है, सॉरी टेबल डी मैन्युफैक्चर करी है, बनाई है, अब उसमें बदलाव कर दिया गया है। पहले जो ईयरली होती थी वो एक कुछ इस प्रकार से आपको नजर आती थी और अब जो टेबल डी है वह आपको कुछ इस प्रकार से नजर आती है, जिसके अनुसार अब आपको पैसा निकल पाएगा। प्रत्येक वर्ष के पेंशन योजना पचानवे के लाख, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, कहीं आप भटक ना जाओ। यहाँ पर इस ब्रैकेट को मैं पढ़ रहा हूँ। प्रत्येक वर्ष से पेंशन योजना पचानवे के लाख कर्मचारी सदस्य पेंशन के लिए आवश्यक दस वर्ष की अंशदायी सेवा देने से पहले ही योजना छोड़ देते हैं। ऐसे सदस्यों को भी योजना के प्रावधानों के अनुसार निकासी का लाभ दिया जाता है। वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में तीस लाख से अधिक निकासी लाभ के दावों का निपटारा किया गया है। दो हज़ार चौबीस के जो निपटारे हुए हैं, जो पेंशन का पैसा है उसका आपको बता दिया है अनुमान। इसके बाद दिया गया है कि अब तक निकासी लाभ की गणना पूर्व वर्षों से अंशदायी सेवा की अवधि और उस वेतन के आधार पर की जा रही थी जिस पर कर्मचारी पेंशन योजना के अंशदान का भुगतान किया गया है। इसलिए अंशदायी सेवा के छः महीने और उससे अधिक का समय पूरा करने के बाद ही सदस्य ऐसे निकासी लाभ के लिए पात्र होते हैं, जो परिणाम स्वरूप छः महीने या उससे अधिक समय तक अंशदान करने के, करने से पहले योजना छोड़ देते हैं। छोड़ने वाले सदस्यों को निकासी का लाभ नहीं है। तो मतलब आपको पता होगा यहाँ पर फिर वही चीज़ बोली जा रही है कि अगर छः महीने से कम की सर्विस करके आप छोड़ देते थे तो आपको pf का पैसा जो पेंशन का होता है वो नहीं मिल पाता था। यहाँ पर यही चीज़ बताई गई है।
लाभ नहीं है, मिलता था। कई दावों का खारिज होने के बाद शिकायतों का कारण था और कई, क्योंकि इन कई सदस्य छः महीने से कम की अंशदायी सेवा के लिए बिना ही योजना छोड़ रहे थे। इतने वित्तीय वर्ष 2023-24 के द्वारा छः महीने से कम की अंशदायी सेवा का कारण निकासी लाभ के लगभग सात लाख दावे खारिज कर दिए गए। इसके संशोधन बाद ऐसे सभी कर्मचारी पेंशन योजना के सदस्य जो चौदह छः दो हज़ार चौबीस तक अट्ठावन वर्ष की आयु प्राप्त नहीं कर पाए, वे निकासी लाभ के पात्र हो जाएँगे। अब मतलब जो ये नियम लागू हुआ है, ये डेट भी दे दी गई है। इसके बाद जो भी अब निकासी होगी वो सिक्स मंथ से कम की सर्विस और अट्ठावन वर्ष की वाली बता दी गई है, अब वो लाभ के हकदार होंगे, ठीक है ना। अब यहाँ पर यह दिया गया है, इसको आप देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़, इसको पढ़ लीजिए, आप समझ लीजिए, ठीक है। यहाँ पर दिया गया है, इससे पहले पूर्ववर्ती तालिका डी के अंतर्गत गणना में प्रत्येक पूर्ण वर्ष के बाद छः महीने से कम समय के लिए ही की गई सेवा की आंशिक अवधि को नज़रअंदाज कर दिया गया था। इसके परिणामस्वरूप कई मामलों के निकासी लाभ की कम राशि प्राप्त हुई। तालिका डी के संशोधन के साथ निकासी लाभ की गणना के लिए अंशदायी सेवा को अब पूर्ण महीनों में माना जाएगा। इससे निकासी लाभ का उचित भुगतान सुनिश्चित होगा। उदाहरण के लिए दो वर्ष और पाँच महीने की अंशदायी सेवा और पंद्रह हज़ार प्रति माह वेतन के बाद निकासी लाभ लेने वाले सदस्य पहले उनतीस हज़ार आठ सौ पचास रुपये की निकासी लाभ का हकदार था, लेकिन अब उसे छत्तीस हज़ार रुपये की निकासी लाभ प्राप्त होगा। देखो अब बढ़ गया ना ये प्राइस, आप देखोगे ना तो ये प्राइस बढ़ चुका है। पहले क्या होता था, दो वर्ष और पाँच महीने की अगर सर्विस के अकॉर्डिंग जो लगाया जाता था वो अगर पंद्रह हज़ार की मतलब कि सैलरी लेता था, ठीक है, माह की, तो अब उनको क्या पहले कितना मिलता था, उनतीस आठ सौ पचास, ठीक है। लेकिन अब बढ़कर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर ये हो गया है छत्तीस हज़ार, ठीक है ना। तो बढ़ोतरी हो चुकी है इस प्रकार से। और ये जो प्रेस रिलीज हुई है इसके अनुसार ही हमने बताया है आपको, ठीक है। ये आपको ये जो लैंग्वेज है इसमें भी मिल जाएगा, इंग्लिश, उर्दू, हिंदी, एमपी, गुजराती, तेलुगु, कन्नड़ा में। और यहाँ पर दोस्तों जो आपको संशोधन मिला है ये बहुत अच्छा है। टेबल डी में जो बदलाव किया गया है, अब आपको जो पेंशन का पैसा है उसकी निकासी अगर अनुमान लगाया गया है पंद्रह हज़ार अगर प्रति वर्ष कोई व्यक्ति पैसा लेता है तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर दिया गया है और समझा भी दिया गया है। मैं आपको दोबारा ये अवगत करा देता हूँ। यहाँ उदाहरण के लिए ये दिया गया है कि दो वर्ष की अगर कम सर्विस करता है पाँच मंथ महीने और लगा के, तो पंद्रह हज़ार अगर उसकी प्रति महीने की लगाते हैं सैलरी, तो उसके अनुसार उसका उनतीस हज़ार आठ सौ पचास मिलता है। लेकिन अब उसका छत्तीस हज़ार बढ़ गया है। देखो कितना बढ़ोतरी हो गई है। आपको पता होगा, ये अगर कैलकुलेट करोगे आप दो वर्ष पाँच महीने को, तो इस अब टेबल डी के अंदर अगर जाओगे तो उनतीस सर्विस को आप ले लेना मंथ के अनुसार, तो उनतीस सर्विस को लोगे ना मंथ के अनुसार, तो आपको टू पॉइंट फोर जीरो से आपको काउंट कर देना है। जैसे आप उसको काउंट करोगे पंद्रह हज़ार से इंटू करके, तो आपको दोस्तों देखने को मिलेगा छत्तीस हज़ार, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से टेबल डी में जो भी बदलाव किया गया है ये आपके लिए बहुत अच्छा है और प्रेस रिलीज करके आपको बता भी गया है। अब सात लाख से अधिक जो कर्मचारी हैं उनको अब लाभ मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो सात लाख से अधिक सदस्यों को लाभ मिलना मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों आशा करता हूँ इस प्रेस रिलीज जो ये श्रम एवं रोजगार मंत्रालय की आपको कैसी लगी, ये मैंने जो आपको डिटेल से बताई है, समझ समझाया है, आपको पसंद आई होगी। और टेबल डी के अनुसार अब आप अपना pf का पैसा पेंशन का भी निकाल पाओगे मंथ के अकॉर्डिंग। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये प्रेस रिलीज आपको समझा दी है मैंने और आपको समझ में भी आ गई होगी। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और pf से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।